हेलो दोस्तों, आज हम लेके आए नाश्ते की एकदम नई रेसिपी। अगर रोटी सब्जी खाकर हो गए हैं बोर तो एक बार इस नाश्ते को ज़रूर ट्राई करें। तो चलिए शुरू करते हैं। तो ये हमने गैस में कढ़ाई रख दी है और कढ़ाई में हम एक कप पानी डाल रहे हैं। तो ये आप किसी भी कटोरी से या उससे बराबर नाप कर सकते हैं। तो ये पानी को उबलने देंगे, उसके बाद थोड़ा सा अजवाइन डाल लेंगे और थोड़ा सा नमक डाल लेंगे। नमक आप स्वाद के अनुसार ही डालें और थोड़ी सी कटी हुई धनिया की पत्तियाँ डाल लेंगे। तो इससे कलर भी हमारे नाश्ते का बहुत अच्छा आएगा। और इसको थोड़ा सा मिक्स कर लेते हैं, थोड़ा सा उबलने देंगे ताकि ये जो सारी चीज़ों का फ्लेवर है वो अच्छी तरह से पानी में आ जाए। उसके बाद एक चम्मच तेल हम डाल लेंगे और इसको थोड़ा, थोड़ी देर कुछ सेकंड के लिए और उबलने देते हैं। तो उसके बाद क्या करेंगे, एक ये आधी कप हमने चावल का आटा लिया है, तो एक कप हमने पानी लिया था, तो आधी कप हम चावल का आटा ले रहे हैं। तो इसको ऐसे करके अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे, गुठलियाँ नहीं बनने देंगे। तो बिल्कुल आसानी से बन के तैयार हो जाता है। गैस को मीडियम पे ही रखेंगे और इसको अच्छी तरह से पका लेंगे। तो ये आप देखिए डो बन के बिल्कुल तैयार हो गया है। तो अब हम गैस को बंद कर लेते हैं और थोड़ी देर कढ़ाई में ही छोड़ देंगे इसको। तो थोड़ी देर हमने कढ़ाई में छोड़ लिया था, तो अब हम इसे एक बाउल में रख लेते हैं। तो उसके बाद थोड़ा ठंडा होने पे हम इसे थोड़ा सा अच्छी तरह से मसल लेंगे। तो ऐसे करके अगर आप, अगर ये चिपक रहा हो चावल का आटा तो आप हल्का सा तेल भी आप हाथों में लगा सकते हैं ताकि ये चिपके ना। तो बिल्कुल भी नहीं चिपक रहा था, हमने तो तेल भी नहीं लगाया है। तो ये डो बना के हमने तैयार कर दिया है। उसके बाद क्या करेंगे, इसमें से एक लोई तोड़ लेंगे। तो जैसे हम रोटी के लिए लोई बनाते हैं सेम वैसे ही लोई हम बना लेंगे। तो एकदम सॉफ्ट सा है ये आटा, कोई भी झंझट नहीं है इसे बनाने में। तो अब हम क्या करेंगे, ये बेलन ले लेंगे और इसको बेल लेते हैं। तो हल्के हाथ से ही हम इसे बेल रहे हैं, ज़्यादा जोर नहीं डालेंगे इस पर, बिल्कुल आसानी से बेला जाता है। तो ये हम अभी एक टिफ़िन का ढक्कन ले रहे हैं और इसको कट कर लेंगे। जो भी फटी इसकी किनारियाँ हैं वो हट जाएंगी और बिल्कुल गोल गोल सी पूरी बन के बिल्कुल तैयार हो जाएगी। तो ये किनारियाँ हम हटा लेंगे। तो ये आप देखिए ये बन के बिल्कुल तैयार हो गई है। तो ऐसे ही हम सारी बना लेंगे। कितनी सुंदर लग रही है देखने में ही। तो ये बना के हमने बिल्कुल तैयार कर दी है। इधर हमने गैस में तेल गरम करने रख दिया था, तो तेल अच्छा गरम हो गया है। तो ये हम अब इसे तल लेते हैं। तो थोड़ी देर के लिए हम बिल्कुल भी इसे छेड़ेंगे नहीं और उसके बाद हम थोड़ा सा इसे ऐसे करके करछी से हल्का सा दबा लेंगे।
और एकदम फुली फुली पूरियाँ बन के बिल्कुल तैयार हो जाएंगे। थोड़ा सा इसके ऊपर तेल डाल लेते हैं गरम गरम, फिर इससे पलट लेंगे। तो ज़्यादा हमें इसका कलर चेंज नहीं करना है क्योंकि आटा भी जो चावल का आटा था वो भी हमारा पका हुआ है, पहले हमने उसी को पकाया था, तो ज़्यादा इसे वो करने की ज़रूरत नहीं है, ज़्यादा करारी करने की ज़रूरत नहीं है। तो ये आप देखिए कैसे फुली फुली पूरी बन के बिल्कुल तैयार हो गई है। तो अब हम इसे निकाल लेते हैं। तो ऐसे ही हम सारी बना लेंगे, जितना भी हमारे पास बनी हुई रखी हुई है तो सबको बना के तैयार कर लेते हैं। तो ये हमने सारी बना के बिल्कुल तैयार कर दी है। तो देखिए आप कितनी सुंदर लग रही हैं बना, बनाने के बाद, और खाने में तो बहुत टेस्टी होती हैं। तो आप एक बार बना के ज़रूर ट्राई करें। तो हम तोड़ के दिखाते हैं कितनी सॉफ्ट है बिल्कुल। तो अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। कमेंट में हमें ज़रूर बताएं कि आपको ये नाश्ता कैसा लगा। Thank you.